की बघ्रिंद्स विल्कम बेक्टु मैं चानल फ्रेंट्स आज मैं आप सभी को यह मायकरम का बोहत ही सु मुष्ण पिक्रण का बनाना बताओंगी यह आप सभी का बोहत सरा रिक्वेस्ट और दिमांड पर काफी दिनों से आप सभी लोग प्लीज लाइक कीजिएगा, शेर करिएगा, और चैनल को जरूर सस्क्राइब कीजिएगा. So, यहाँ पर फ्रेंड्स, बात कर लेंगे कॉर्ड के बारे में और माटेरियल, So, यहाँ पर देखिए, लाइट ग्रीन कलर का कॉर्ड लिया है हमें ने, यह हमें कमी कॉर्ड चाहिए, जादा कॉर्ड नहीं लगेगा, यह मैने सारी कॉर्ड अपनी चॉइस से लिये हैं, परपल कलर का कॉर्ड जो है, हमें पूरा एक बंडल चाहिए, इसके बाद देखिए, ब्लु कलर का, य Windows कलर का, पिंक कलर का और साथ में, रैड कलर का मैंने कॉड ले लिया है सिर्फ हमी यहाँ पर पर्पल कलर का ही जो कॉड है यह हमें ज्यादा लगीगा इसके बाद यहाँ पर देखी फ्रेंड्स हमें टू इंच की राउंड रिंग चाहिए अगर आपके पास नहीं है तो आप धाई इंच की भी रिंग ले सकते है और इस तरह के हमें मोटी क्रूसिया चाहिए कॉड को पास करने के लिए इसके बाद हर बार की तरह हमें लाइटर और सीजर्स चाहिए साथ में हमें एकी तरह के दो कलर के बीट्स चाहिए मटका शेप के बीट्स चाहिए और यहाँ पर दिखी फ्रेंड्स जो मोर होता है उसके सर पे जो पंक बनी होती है उसे बनाने के लिए हम आए इस तरह का इसे शायद पराग बोलते हैं मुझे आइडिया नहीं है पर यह मेरे पास था जैसे कि गुलाब का फूल वेगर बनाते हैं तो उसमें इसका इस्तमाल करते हैं तो यह दुकान पर आपको बहुत यासानी से मिल जाएगा तो इसका यहाँ पर मैं इस्तमाल करूंगी मोर के सर पे पंक बनाने के लिए तो चले स्टार्ट करते इसे बनाना तो अभी यहाँ पर देखिए फ्रेंड टू इंच की मैंने राउंड रिंग ले लिए है और इसके बाद यहाँ पर पर पल कलर का मैंने कॉड लिया है तो पर पल कलर का जो कॉड है हमें ज़्यादा लगने वाला है पहले से मैंने कॉड को कट कर लिया है वन मिटर में तो अभी इस रिंग पर हमें कॉड को करना है अटाच तो इसमें से कॉड ले लेंगे और कॉड को यहाँ पर देखिए फ्रेंड इस तरह से हमें करना है डबल दिखी, ध्यान से आप दिखी फ्रैंट, इस तरह से हम डबल करेंगे, और डबल करनी के बाद ही हमें रिंग में अट्याच करना है, तो रिंग के अंदर से हम देखी हम देखी इस कौड को निकालेंगे, फंदे जैसा बन जाएगा और इस तरह से easily ring के उपर attach हो जाएगा इसके बाद हमें फिर से second quad लेना है उसे भी double करना है और ring के उपर attach कर देना है तो इसी तरह से friends हम one by one करते हुए एक कोड को ring के उपर attach कर लेंगे तो अभी यहाँ पर देखी friends रिंग के उपर मैंने सारे कोड को attach कर दिया है आप देख सकते हो friends और यहाँ पर मैंने देखी friends टोटल 18 कोड मैंने attach किया है वन मिटर के 18 कोड मैंने एक एक मिटर के attach किये है तो अभी यहाँ से हम इस तरह से देखी friends four quads ले लेंगे और simple square knot continue करेंगे यह देखे इस तरह से simple knot लगाना है यानि जो first round है इसमें हमें simple square knot लगाना है तो इस तरह से four quads लेंगे और simple knot लगा लेंगे अब यहां पर फिर से देखिए फ्रेंड्स फोरकॉड ले लिया है मैंने और फिर से यहां पर सिंपल नॉट लगा देना है यह देखिए इस तरह से आगे भी देखिए फोरकॉड ले लिया और यहां पर भी हमें सिंपल नॉट लगा लेना है अभी यहाँ पर देखे फ्रेंड पूरा नॉट लगाके 4-4 quads को लेते हुए नॉट लगाके complete कर लिया है इसके बाद फिर से यहाँ पर देखे फ्रेंड दो नॉट में से हमें इस तरह से 2-2 quads लेना है तो totally यहाँ पर देखे 4 quads हो गया है और फिर से हमें simple नॉट लगाना ह यानि जो सेकेंड राउंड है हमारा वो भी हमारा सिंपल स्क्वेर नॉट ही बनेगा तो इस तरह से हमें फोर कॉड लेके सिंपल नॉट लगाना है यह देखें के लिए इसके बाद फिर से अब आगे के तरफ दो नॉट में से देखें दो-दो कॉड ले लिया तो टोटल four chords और इसके बाद simple square knot तो इस तरह से हम यह नॉट फोर फोर कोट्स को लेते हुए लगाते जाना है सो यहाँ पर अभी देखिए फ्रेंड्स सेकेंड राउंड भी मैंने फर्स्ट राउंड की तरह simple square knot लगा के और यहाँ पर पूरा मैंने complete कर दिया है इसके बाद देखिए फ्रेंड्स अभी हमें cords को piping करने हैं तो यहाँ पर आप कहीं से भी एक cord उठा लेजिए और जो cord हम उठाएंगे उसके आगे के तरफ जितने भी cords रहेंगे अफारी सभी को हमें उसी cord पे जो हमने cord उठाया है उसी के उपर double-double time करना है wrap तो थोड़ा मिन्हें जूम करके दीखा देती हूं आपको तो यह दिखी फ्रेंड्स जो cord मैंने उठाया ने उठाया है उसके ऑगे颇म को मैं उठा के जो cord मैंने उठाया है उसी के उपर में डबल डबल टाइम को रैप कर रही हूँ तो इसी तरह से friends सारे कोर्स यारी आगे के जितने भी कोर्स रहेंगे सभी को हमें डबल डबल टाइम कर लेना है रैप अब यहां पर देखी friends पूरा मैंने कोड इस तरह से एक एक लेते हुए रैप कर दिया है और यहां तक लाके मैंने पूरा जहां से स्टार्ट किया था वहीं एंड कर दिया है इसके बाद हम देखी friends डेड़ मीटर का मैंने कोड लिया है यह कोड हमें बहुत ज्यादा लगने वाला है क्योंकि इसी कोड से हम आगे करते जाएंगे इसके बाद देखिए जहां पर यह देखिए एंड हुआ है वहीं से आगे का यह कोड ले लेंगे और इसके उपर हम य इस तरह से डाइब करके और कोड को फिक्स कर लेंगे यह दिखिएól प्रेंगे अर्ट के तरह के तरह कोर्द करते आएंगे तो एक एक कॉड उठा उठाके और उसके उपर हमने जो एक्स्ट्रा कॉड लगाया है उसी से हमें सारे कॉड पे डबल डबल टाइम रैप करते जाना है यहां पर इसी तरह से हमें रैप करना है यानि देखिए जो मैंने एक्स्ट्रा कॉड लगाया है उसके उपर जो यह कॉड ह अंदर वाले जो chords हैं उसके उपर रखना है और डबल डबल टाइम रैप करते जाना है अभी देखिए इसी प्रोसीजर से अभी हमें एक एक कॉड आगे का उठा उठाके और एक्स्ट्रा कॉड लागा है उसी से हमें डबल टाइम रैप करके जहां से स्टार्ट किया है वहां तक लाके कम्टीट करना है तो यहां पर अभी देखिए इतना मैंने कॉड को सेम रैप करना था तो मैंने इतना रैप करके ले लिया है राउंड में तो फोर लाइने मैंने यहां पर डबल डबल टाइम कॉड को राउंड में रैप करके ले लिया है तो इतना मैंने कम्प्लीट कर दिया है राउंड मे इसके बाद ये जो extra cord मैंने starting में देखी friends लगाया था इसको हम क्या करेंगे छोटा करके और पीछे के तरफ इसे हम scissor से दबा देंगे cord जो है इसे पीछे कर लेना है और पीछे करने के बाद देखी friends लाइटर के मदद से जड़ासा इस cord को मेल करना है और पीछे के तरफ चिपका देना है अब यहाँ पर देखी friends इतना जो मैंने cord रैप किया है इसमें मुझे एक बॉल बना के लगाना है तो जैसे माइकरम का cord जो मेरे पास wastage था तो यहाँ पर देखी इस तरह का cord है इसको मैं आपको निकाल के इसमें कि जो सूते हैं निकाल के दिखा देती हो देखी इस तरह से सूते निकाल लेना है और इसी का हमें एक बॉल तयार कर लेना है जिसे माले जी गिफ्ट पेपर वेगरा लगा के टेप की मदद से और इस तरह का बॉल तयार करेंगे जो यहाँ पर जो cord रैप किया है उसमें लग जाए इसी तरह का बॉल तयार कर सकते हैं और बीच में लगाने के लिए तो यहां पर दिखी फ्रेंड्स, अभी हमें साइड से पीन अप कर दूँगी, तो यहां पर मैंने पीन लिया है, तो साइड से यह पीन लगाने से यह होगा, कि यहां पर जो कॉड है, मतलब बॉल है, अच्छी तरह से कॉड के साथ फिक्स हो जाएगा, तो मुझे आगे जो म कॉड को रैप करना, वही स्टार्ट कर लेंगे, तो यहां पर देखिए, फिर से मैंने यहां पर आगे काई कॉड ले लिया है, और इसके उपर जो एक्स्ट्रा कॉड लगा हुआ है, उसके ही मदद से रैप करना है, तो जैसे कि मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था कॉड को रैप करना, सेम वही प्रोसेजर हमारा रहेगा कॉड को रैप करने के लिए, तो इस तरह से फ्रेंड्स एक एक कॉड उठा उठा के और हमें एकदम आराम से रैप करते जाना है, तो फ्रेंड्स, यदि आपको कॉड छोटा हो जाता है, जो कॉड आपने लगाया है, तो आप लाइटर की मदद से अलग से एक्स्ट्रा कॉड इसमें जॉइन कर सकते हैं, यह देखिए, इस तरह से चिपका लेना है कॉड को, इसकी बाद फिर से हमारा जो प्रोसेजर है, क तो यहां पर यहां पर फिर से कॉड करेंगे, कॉड को जो उपर को जो प्रोसेजर है, मैं आपको बता देती हूँ, तो यहां पर अभी एक कॉड कर लेंगे, देखिए फ्रेंट्स, हम यहां पर भी घटाना है, उपर की जो कॉड है, उन्हें कम करना है, और कॉड को कॉड करने के बाद, हम अंदर की तरफ कॉड को धकेल देंगे, और आगे का जो कॉड हैगा, उससे करेंगे रैप, तो एक कॉट भी कम हो जाएगा और आपका जो जगह खाली हो कबर हो जाएगा तो एक कॉट रैप कर लिया फिर से सिकेंड कॉट रैप करेंगे यह देखिए इस तरह से अब देखिए यहाँ पर मैंने थ्री कॉट को रैप यहाँ पर कर लेना है उसके बाद फिर से मैं आगे का एक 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 एक्स्ट्रा कॉट जो है उसे कट करके और फिर से मैं इसको अंदर की तरफ दबा दूँगी उसके बाद फिर से एक कॉट ले लेना है और इसके उपर फिर से हमें double time extra quad से wrap करना है देखिए इस तरह से double time wrap कर लिया फिर से second quad लेंगे आगे का और इसके उपर भी हमें wrap कर लेना है देखिए इस तरह से और एक और quad ले लेंगे तो इस इस राउंड में हमें friends 3-3 quads को wrap करना है और उसके बाद जो आगे का कॉड रहेगा उसे कट करके अंदर के तरह दबा देना है यह देखिए इस तरह से उसके बाद जो हमारा second round रहेगा वह भी हम two quads को wrap करेंगे फिर एक के कॉड अंदर दबाएंगे इस तरह से जो फ्रेंड्स घटाथ़के पूरा यहां यह जो हिस्सा है उपर का प्रक्राइ घट जाएगा कल दो होताईगा तो आप और सारे कॉट्स को हमें छोटा-छोटा कट कर लेना है, सीजर से, ये देखिए, सीजर से कट कर लेंगे, और अभी कट करने के बाद, देखिए फ्रेंड्स, इन्हें क्या करेंगे, अंदर के तरफ सीजर की मदस से, जरा सब प्रेस करते हुए, को अंदर के तरफ दबा देना है, यह देखिए, एके कॉड्स को हमें अंदर के तरफ धकेलते हुए, यहाँ पे फिट कर दे, यानि फिक्स कर देंगे, अंदर के तरफ चला जाएगा कॉड्स, और दिखाई भी नहीं देगा, और इसकी फिनिसिंग भी अच्छी लगेगी, इस तरह से देखिए, यह पूरा बनके इतना, मोर का जो आधा हिस्सा है, बनके पूरा कम्प्लीट हो गया है, बहुत ही फिनिसिंग में अच्छी तरह से यह बनके भी आ गया है, अभी això कि अभी इसके बाद इसकी फ्रेंट्स, यहाँ पर हम क्या करेंगे, पर दिखिए अख भूर का गर्दन बनाएंगे तो इसके लिए सकी लिए मेने इसके इहाँ पर देखिये कॉर्ड लिया, कोड लिया है तो इस कोड को मैंने देखिए फैंस देड़ मीटर में कड किया है और यहां पर देखिए गोलाई में हमें यहां पर को लगाना है तो यह देखिए फ्रैंस इसे कितने डिस्टेंस पर लगाना है आप बनाते टाइम उसका डिस्टेंस देखते हुए आप कोड को लीजिएगा तो यहां पर देखिए उपर की तरब मैं कॉड अटेज कर रही हूं तो क्रोसिया की मदद से हमें यहां पर यह को फसाना है जो देख सकते आप जो मैंने कॉड ड्रैप किया हूं वहां पर क्रोसिया फसा लिया है और अलग से जो एक्स्ट्रा कॉड है हमारा 1.5 म कीटर का इस तरह से उसमें से खीच के और यह देखिए थोड़ा सा यहां पर टाइट पड़ेगा लेकिन निकल जाता है कॉर्ड और यहां पर देखिए फंदा बनाते हुए कॉर्ट को यहां पर हमें लगा लेना है इसी तरह से हम सारे कॉर्ट को यहां पर लगाएंगे अभी second cord जो है यह देखिए अभी side में second वाला cord भी लगा लेना है बहुत easy है आप जरा सा थोड़ा सा cord यहाँ पर hard होता है लेकिन आप process लगाएंगे cords को तो easily लग जाता है यह देखिए यहाँ पर मैंने total four cords मैंने लगा दिया है डेडड़ मिटर के गर्दन के लिए अभी इसके बाद देखिए friends cords को हमें चार भागों में कर लेना है और first वाला cord हमें second पर रखना है second वाले cord को हमें third cord पर रखना है third वाले cord को हम fourth वाले cord पर रखेंगे और fourth वाले cord को देखिए friends यहाँ पर जो first वाला gap है उसमें से निकालेंगे तो इसके पहले देखिए friends जो मैंने बाल गोपाल की जो पालना बताई थी उसमें मैंने आपको यह नौट बहुरती detail में बताया है तो उसी नौट का मैं यहाँ पर देखिए friends इस्तमाल कर रही हूँ यह मोर के गर्दन के लिए इसके बाद अभी देखिए चारो तरफ से हमें एक बराबर में cord को खीचना है जिससे की cord यहाँ पर अच्छी तरह से जो नौट है अच्छी तरह से fix हो जाएगा इसके बाद फिर से हमें second round में भी हमारा same procedure रहेगा लेकिन उसके लिए second round लगाने से पहले यहाँ पर मेरे पास देखिए 10 इंच का एक वायर है और वायर को हम बीच में जो नौट मेंने एक नौट लगा है उसकी बीच में फसाएंगे और फसा के जो मोर का गरदन का जो शेप होता है वही शेप हम यहाँ पर देदेंगे देखिए पतला वायरी लेना है थोड़ा सा टाइट हो बहुत नरम वायर भी नहीं हमें चाहिए थोड़ा सा टाइट वायर चाहिए और आप जो यह में बॉल बनाए है उसमें आप फसाएंगे और बाद में जब आप नौट लगाएंगे पूरा करेंगे तो मोर का जो गरदन है वह सही बन जाएगा तो यह देखिए वायर का पहले हम थोड़ा सा शेप देदेंगे मोर के पैए घरदन के हिसाबसे अब यहां पहर देखिए फ्रेंड्स बीच में वायर कर लगाने के बार हमारा जो नों और है फिर से कंटीन्व होगा फृस्ट वाले कोढ़िको पहर भी टर्वाले कष्ञार को फॉर्ट पहर और फॉर्ट वाले कोड़ परस्ञार के असारे क्राबर में खीचना है तो जिसी की जो नॉट है हमारा एकदम फिक्स टाइट अच्छी तरह से बन के आएगा ये देखिए और यहां पर जो मैंने वाइर लगाया है वाइर भी यहां पर अच्छी तरह से नॉट के साथ फिक्स होते जाएगा फिर देखिए फिर से हमारा सेम इस तरह से निकालते हुएँ दीखी फ्रेंड यह नॉट लगाना है हमें और उसके बाद फिर से हमें चारों तरफ से अच्छी तरह से इक्वल में कॉर्ट को खीचते हुए और इस नॉट को अच्छी तरह से करना है पैक सो अभी आपे देखिए फ्रेंट्स मैंने आपको इतना नौट बना की आपे दिखा दिया है और इसी तरह का यह जो नौट है हम आगे भी मोर के गर्दन के बराबर कंटिन्यू कर लेंगे सो अभी आपे आप देखिए फ्रेंट्स जीतना मोर का मैंने आपे जो वायर था उतना वड़ा मैंने इस का गर्दन बना के मोर का गर्दन बना के कम्प्लीट कर लिया है इसके बाद अभी हम इसका चोच बनाएंगे तो चोच के लिए आपे देखिए फ्रेंट्स मैंने रेड का मैंने कौड लिया है और यहाँ पर एक जो कौड है उसमेंसे हम रेड कौड को इस तरह से फिक्स करेंगे यह दिखिए डबल टाइम र्याप कर लेना है को लेके के की सो यहाँ पे देखी फरेंड अभी रेड कलर का कॉर्ड मैंने फिक्स कर कर दिया है कॉर्ड पर उसके आगे का जो यहces रूंद या देगत जितने हरा पर फिकर स میں तर झाल कर ले रहे आ कि अब यहां पर देखिए फ्रेंड एक round complete कर लिया है फिर second round में एक कोड रैप करेंगे इस तरह से double time हमें एक कोड रैप करना है इसके बाद यहां पर करने के बाद देखिए फ्रेंड आगे वाला जो कोड है उसे हम सीजर से कट कर लेंगे यह देखिए छोटा कट कर लेना है सीजर से फिर से उसके आगे का जो कॉड रहेगा उससे हमें रैप करना है तो देखिए फ्रेंड सिकेंड डाउन ऐसी रहेगा हमारा एक कॉड रैप करेंगे फिर से एक कॉड को सीजर से कट कर लेना है हमें छोटा कॉड कर लेना है और फिर से देखिए फ्रेंट्स आगे का जो कॉड है जो मतलब कॉड मेंने कट के है उसके आगे का जो कॉड रहेगा उसे फिर से हमें रेड कॉड से डबल टाइम रैप करना है तो यहां पर देखिए एक कॉड फिर से रैप कर लिया और इसके आगे का जो कॉड रहेगा हमें फिर से कर्ट कर लेना है कोड को कट करने बाद जो कोड बचे का आगे उसे रैप करना है इसी तरह से हमें सेकंड राउन भी पूरा कम्प्लीट कर लेंगे तो अभी यहां पर देखी फ्रेंड पूरा रैप कर लिया है उसके बाद परपल कलर के दो कॉड बच गे हैं और इनके उपर अभी हमें रेड कलर के कॉड से नीचे के तरफ से इस तरह से टू टाइम हमें और परपल कलर का कॉड रैप कर लेना है इस तरह से यह मोर का पूरा जो चोच है अच्छी तरह से बन गया है और यह परपल कलर का जो कॉड है इसे हम सीजर से कट कर लेंगे और कट करने के बाद देखे फ्रेंड लाइटर की मदर से जरत से मेल करना है इस कॉड को ताकि इसके सूते नहीं निकले और यह दिखिए और इसको यही पर अंदर के तरफ दबा देना है और रेट कलर का भी मैंने कॉड कर लिया है इसको भी अंदर के तरफ दबा देना है तो अभी यहां पर देखे फ्रेंड यहलो कलर का मैंने कॉड लिया है और अभी हम यहां पर कॉड लगाएंगे क्योंकि अभी हमें पीछे के तरब मोर का जो बड़ा सा पॉंक होता है उसे बनाना है तो इसके लिए यहाँ पर मैंने देखी एक मिटर का यलो कलर का कॉड कड किया है और क्रोशिया की मदद से अभी मैं कॉड यहाँ पर अटैच करूंगी तो यलो कलर का यहाँ पर देखिए इस तरह से कॉड फसा लेना ह और फंदा बनाते हुए दिखे दोनों आगे के दोनों कॉड्स को इसमेश से निकालते हुए और एकदम आराम से खीचना है और खीचके नॉट लगा लेंगे तो इसे तर से yood यहाँ पर fix हो जाएगा इसी तरह से हमें यहाँ पर सारे k veto को लगा लीना है तो यहाँ पर देखे फ्रेंट, टोटल मैंने 6 कॉर्ड लगा लिया है, 11 meter के और इसके बाद यहाँ पर हम फिर से 4 कॉर्ड ले लेंगे और simple knot लगाना है, 4 कॉर्ड को लेते हुए, simple square knot लगाना है यह देखे इस तरह से अब फिर से देखे फ्रेंट, 4 कॉर्ड ले लिया और simple knot लगाना है इस तरह से यहाँ पर एक knot लगा दिये बीच में, इसके बाद मैंने देखे फिर से 4 कॉर्ड ले लिया है और इससे लेते हुए फिर से हमें यहाँ पर एक simple knot लगाना है तो इस तरह से यहां पर देखी friends total हमारा yellow cord से यहां पर 3 knot यहां पर बन के आ गया है 6 cord लगाया था तो 3 knot यहां पर बन गया अभी देखी 3 knot है तो अभी इसके बाद हमें 2 knot लगाना है तो इसके इन में से दोनों यहां पर जो knot बनी हुए हैं दोनों knot में से मैंने 2-2 cord ले लिया है total 4 quarts हो गए और इन्हें लेते हुए फिर से हमें 1 knot लगा देंगे अंदर के तरफ ए दिखी एक knot लगा दिया इसके बाद फिर से अभी एक यहां पर 4 cord को लेके दोनों तरफ से 2-2 cord और यहां पर भी एक simple knot लगा लेंगे तो यहां पर भी knot मैंने देखी लगा के complete कर लिया पहले 3 फिर 2 इस तरह से मैंने knot लगाया है इसके बाद यहां से starting से cord ले लेंगे और इसके उपर 1 by 1 करते हुए सारे cords को double time wrap करेंगे तो यह देखिए जो मैंने starting का cord लिया है उसी के उपर अभी एक-एक cord उठा उठा के और double-double time हमें एकदम आराम से wrap करना है अभी इसके बाद यहां पर देखिए फ्रेंड सारे cords को wrap कर लिया और जो starting वाला cord यहां पर आया है यही से क्रोसिया की मदद से यहां पर जो मैंने purple कलर का cord wrap किया है यही साइड से हमें यह यलो कलर के cord को हमें इस तरह से क्रोसिया की मदद से आगे की तरफ खीषते हुए निकाल लेना है यह देखिए इस तरह से निकाल लेंगे और अभी यहां पर देखिए फ्रेंड इस कॉट को हम सीजर से कट कर देंगे और कट करने के बाद अलग से मैंने blue कलर का cord ले लिया है इसको हम लाइटर की मदद से इस वाले yellow कलर के cord के साथ चिपका देंगे इस तरह से देखिए फ्रेंड blue कलर का cord मैंने जोइन कर लिया इसके बाद अभी ब्लू कलर के cord से हमें yellow cord पे double डबल टाइम रैप करने है तो यहां पर जितने भी cord है फ्रेंड सभी के ऊपर हमें blue cord से double डबल टाइम रैप करना है यह देखिए yellow कलर के cord ब्लू कलर के cord पे इस तरसे रखना हुआ और इसके बार डबेंकिने यह इसी तरह से यह फ्रेंड हम पूरा रांड हमे एक-एक यहलो लू कलर की कोट पर रेप करना है माई सभी यहां पर देखे फ्रेंड लास्ट और स्वसे घ्रेपकर लें इसे आदि और पर पूरा इस तरह से अच्छी तरह कर लेंगे और इसके बाद हमी रेड कलर की कॉट्स को अटैज करना है बुलू कलर के साथ लाइटर की मदद से दोनों कॉट्स को दूसरे साथ चिपकाना है तो यानि यहां पर देखिए फर्स्ट ब्लू और सेकेंड डाउन हमारा रेड कलर के कॉट्स से होगा तो जैसे फर्स अब यहां पर देखिए फ्रेंड्स मैंने यहां पर फिर से रेड कलर का कॉट्ड लिया है और यह कॉट्ड हमारा डहाई मीटर का है 2.5 मीटर का मैंने कॉट्ड कट किया है और यहां पर अभी हम इस रेड कॉट्ड को फसाएंगे तो देखिए जो मैंने स्टार्टिंग में नौट लागा था, simple square knot, उसी के बीच में जो gap है, वहीं से इस red color के cord को मैं इस तरह से फसाते हुए निकाल लूँगी, क्योंकि अब हमें more का जो side वाला हिस्सा है, उसे बनाना है, यह देखिए, इस तरह से red color का, यहां पर मैंने 1.5 meter का cord फसा लिए, अब इसके उपर हम cord attach करे करेंगे, सो अभी यहां पर देखिए, green color का cord लिया है, light green, और इसे मैंने 2 meter में cut किया है, और red color के cord पे इस तरह से हमें देखिए, attach कर लेना है, फसा लेना है cord को, इसके बाद, देखिए, second cord ले लिया है, yellow color का, यह भी हमारा 2 meter का cord है, और इसे भी यहां पर इस तरह से फसा लेना है, तो ऐसी मैं सारे cord को यहां पर फसालूंगी, तो अभी यहां पर देखिए, four colors के मेनी यहां पर, yellow, blue, pink, and light green, और साथ में एक red, इस तरह से five colors के cord मेनी यहां पर attach कर लिया है, पंक के लिए, इसकी बाद, जो यह cord है, red वाला, अभी sides के, यहां पर देखिए, side से जो purple color का cord है, तो क्रोसिया के मदद से हम, यहां पर एक cord इस तरह से, यह देखिए, फसाते हुए, निकाल लेंगे, ताकि पंक बनाते time हमें, अच्छा space भी मिल जाएगा, और इसका shape भी, पंक का जो shape है, वो भी बनके अच्छी तरह से आएगा, तो इस तरह से हमें, यह देखि फ्रेंड, उपर के तरफ से, इस तरह से not लगाना है, cord के, और एक बार नीचे के तरफ से, यह देखिए, फिर से एक बार उपर के तरफ से, और एक बार नीचे के तरफ, यानि दोनों cords को एक दूसरे के उपर, उपर नीचे से चलाना है, यह देखिए, एक बार उपर से, फ फिर से एक बार नीचे के तरब से, तो यहाँ पर देखिए फ्रेंद्स, इस तरह से 4 नॉट्स बन गए है, आप इसकी जग़ा पर 3 नॉट्स भी बना सकते हैं, तो अभी यहाँ पर 4 नॉट्स बनने के बाद, यह जो यलो कलर का कॉड है, इसमें हम एक बिट्स डालेंगे, बड़ी साइच की, तो यहाँ पर देखिए, लाइट ग्रीन मैंने बिट्स लिए है, बड़ी साइच की, और यलो कॉड में हम इसे डाल देंगे, और इसके बाद, यह देखिए, एक रेड कलर का कॉड हम बाहर छोड देंगे, और एक कॉड को लेके, और आगे के जितनी भी सारे कॉड से, सभी कॉड को हमें, इस तरह रेड कलर के कॉड पे, डबल डबल टाइम, एकदम आराम से रैप करना है, अब इस सेकेंड यलो कॉड ले लेना है, और इसको भी देखिए, इसी तरह से अराम से रैप करना है, बहुत ज़्यादा स्टार्टिंग में टाइट नहीं करना है, नहीं तो बीट्स जो है, वो उपर के तरफ आ जाता है, और यहां जो डिजाइन है, इसका शेप भी अच्छा नहीं दिखेगा, तो धीरे धीरे जैसे जैसे आगे बढ़ेंगे, उसी हिसाब से हमें, उपर के तरफ ज़रा जाए, कॉड्स करते हुए रैप कर लेना है, यानि इसका शेप एकदम सही आ जाता है, अगर आप सही से रैप करेंगे तो, सो इस तरह से फ्रेंड सारे कॉड्स को मैंने रैप कर लिया, इसके बाद यह जो रेड कलर का कॉड्स है, तो यहां पर देखिए, जो मैंने नौट बनाया है, उसी में से रेड वाले कॉड्स को पास कर लके, और बाहर के तरब निकाल लेंगे, जिससे कि यह जो मोर का पंक है, इसका से बहुत सही आ जाएगा, एक एक बार नौट में से फसा फसा के बनायेंगे, तो उसका पंक एकदम सही तरीके से बन जाएगा, अब इस रेड कलर के कॉड्स पे, आगे के दिखिए, सारे कॉड्स को डबल टाइम रैप करना है, और एक बात यहाँ पर बताना चाहती हूँ, जब भी हम डिजाइन कम्प्लीट करेंगे, और बीच में जो नौट बनायेंगे, वहाँ पे आएगे, इसी तरह से देखिए, वन बै वन करते हुए, सारे कॉड्स को यहाँ पे रैप कर लेना है, यहाँ पे अभी देखिए फ्रेंड, सारे कॉड्स को मैंने रैप कर लिया, और इतना रैप करने के बाद, अभी जो उपर का रेड कलर से मैंने डिजाइन बना है उसी बनाना है तो एक बार देखिए एक दूसरे के उपर इस तरह से कॉट को रिड कलर के कॉट को रैप कर लेंगे और फिर से हमें एक बार उपर के तरफ से क episo i book इसकी एक बार उपर के तरफ से कॉड को रद कर ना है इसके बाद एक बार और नीचे के तरफ से कॉड को रilsक्त करना है यह दी एक नाट बन गया फिर से एक बार उपर से और एक बार नीचे से इस तरह से 4-0 बन गए इसके बाद यहाँ पर दीखी फ्रेंड फिर से मैंने sky color का यहाँ पर बीट्स लिया है और yellow color के cord में इस तरह से इसे डाल देना है और डालने के बाद जैसे उपर के तरह हमने cord को wrap किया था उसी तरह से दीखी फ्रेंड फिर से हम एक एक आगे के जितने भी cord है सभी को एक एक बार उठाना है और double-double time red color के cord पे हम इस तरह से wrap करते जाएंगे अब यहां पर देखी फ्रेंड फिर से हम पूरा cord को wrap करने के बाद यहां पर यह जो red color का cord है जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया था कि हर बर जैसे जैसे हम cords को wrap करेके यहां पर आएंगे तो red वाले cord को हमें नौट में से फसाते हुए निकालना है तो यहां पर फिर से देखी क्रोशिया की मदल से cord को pass कर लेना है नौट में से यहां पर अभी देखी फ्रेंड red cord को नौट में से पास करने के बाद यहां पर इसको turn करते हुए जितनी भी आगे की cord है सबको हमें double time wrap कर लेना है सो अभी यहां पर देखी फ्रेंड्स यह जो मोर का पंक है side design जो है इससे मैंने इतना बना के और colorful में बहुत सुन्दर लग रहा है 4 bits लगाते हुए red color के cord को turn करकर के मैंने इतना बना कि complete कर लिया है इसके बाद अभी यहां पर देखी जो red color का देखी फ्रेंड्स यह जो cord है इसको फसानी के लिए अभी हमारे पास knot नहीं है तो हम यहां पर yellow color के जो cord बचा हुए है इसे half कर लेंगे और अभी यहां पर हम पहले cord को wrap करेंगे जिससे की red color के cord को हर बार फसानी के लिए हमें जगह मिल जाएगा तो starting से यहां पर देखिए yellow color का cord ले लिया है और half cord को हमें इस तरह से एक दूसरी के उपर wrap कर लेना है यह दिखिए half cord को ही wrap करना है यहां पर जितना भी cord रहेगा इस तरह से half कर लेना है और cords को starting का एक cord उठाके और उसके उपर सारे cords को आगे के जितने भी cord रहेंगे उन्हें wrap कर लेना है सो अभी यहां पर देखिए इस तरह से last में दोनों तरफ से एक एक cord जो बचा हुआ है इन्हें एक दूसरे के साथ हमें इस तरह से wrap कर लेना है यह देखिए उसकी बाद फिर से अभी यहां पर starting से cord ले लेंगे और इसकी उपर जो बचे हुए cord है आगे के तरफ हाफ cord इन्हें wrap करना है यह देखिए double-double time wrap कर लेंगे दूसरी तरफ भी इसी तरह से wrap कर लेंगे cord को सो अभी आपर देखिए फ्रेंड्स यह उपर का जो हिस्सा है मोर का इतना बना के complete कर लिया और एक cord को यह लो कलर का जो एक्स्टर कॉर्ड था उसे कट करके और लाइटर की मदद से हमें back side में सारे cord को चिपका देना है सो यहाँ पर अभी देखिए यह इतना design मैंने complete कर लिया है और यहाँ पर डिजाइन बनाने के बाद जैसे की देखिए फ्रेंड्स यह रेड कलर का कॉड हमें यहां से नौट में से फसाना जरूरी है जिसे की मुरका पंक stable रहेगा उसकी बाद अभी इस रेड कलर के कॉड को हम फेसे यहां से टर्न कर लेंगे और टर्न करने के बाद जैसे उपर के तरब हमने कॉड्स को रैप किया फ्रेंड्स उसी हिसाब से हम कॉड्स को रैप करेंगे फिर साइड में यह फोर या थरी नौट बनेंगे बीट्स डालेंगे और फिर हम कॉड्स को रैप करेंगे इसी तरह से फ्रेंड्स करते हुए हम पूरा मोर पंक बना के complete कर लिए और यहां पे देखिए फ्रेंड्स मो 11 12 13 14 14 बीट्स लगाते हुए और यह पूरा मैंने जो मोर पंखी है बना के कम्प्लीट कर लिए बहुत सुन्दर लग रहा है फ्रेंड्स अब होब आप आपको भी पसंद आयेगा तो अभी यहां पे जैसे देखिए इस साइड मैंने कोड को फसाया था तो इस तरभ भी हम साइड में राइडमि वाले को फसाएंगे तो जैसे देखिए यहां तीन नॉट लगाया है क्योंकि 4 नॉट ज़्यादा हो रहा था तो 3 नॉट लगाई है मैंने अभी यहां पर देखिए फ्रेंड्स कॉड पर को यहां पे कॉड को फसान न कम न ज़्यादा तो रेट कर से एक कॉड हम यहां से परब से निकाल लेगे और खीचेंगे यह देखीए खीचने के बाद अभी yellow color के जो two quarts है तो जैसे उपर bits डाला है इसमें भी एक bits डाल देंगे और bits को डालने के बाद देखी friends जैसे उपर के तरफ मैंने quarts को double time wrap किया था उसी procedure से यहाँ पे yellow color को और आगे के जितनी भी कॉट से सभी को रेड कलर के कॉट पे डबल डबल टाइम हमें रैप करके और पूरा कंप्लीट करना है अब सेकिन कॉट ले ले लेंगे यलो कलर का और इसको भी रैप करेंगे सो अभी यहाँ पे देखी फ्रेंड सारे कॉट को मैंने डबल डबल टाइम रेड कलर के कॉट पे अटैच कर लिया है और इसके बाद यह रेड कॉट को अभी हमें यहाँ से जो साइड का यलो कलर का नॉट बना है उसमें से पास करते हुए निकाल लेना है तो यह दिखी क्रो और निकाले के बार देखी फ्रेंड अभी हम क्या करेंगे जो भी एक्स्टा कॉट्स रेंगे इनने हम सीजर से कट करेंगे यहाँ पर इड कलर का मैंने कट कर दिया है साथ में जो एक्स्ट्रा कॉट्स साइड के बचे थे उने वह एक तरफ बना लिया है बहुत सुंदर बना है तो दूसरे तरफ देखी फ्रेंड्स मैंने क्रोशिया की मदद से फोर कोड्स मैंने यलो कलर के 20 इंच के मैने 4 4 quads यहां पर attach कर लिया है देख सकते हो आप 4 quads है इसकी बाद अभी इन्हें लेके हम दिखिए इस तरह का not लगाएंगे तो 4 quads लेना है और simple square not लगाना है तो जैसे माले जी यहां पर total 8 quads है 8 quads है यहां पर तो 2 not बनके आएगा simple square not का अभी second not यहां पर 4 quads को लेके second not लगा लेंगे अभी देखिए friends दो not लगाने के बाद फिर से हमें दोनों not में से 2-2 quads लेना है और इस तरह से 4 quads हो जाएंगे अब मटका शेप का red color का इसमें एक bits डाल देंगे और bits को डालने के बाद फिर से हमें एक simple square not लगा लेना है तो इस तरह से यहां पर देखिए friends एक not और bits लगा के इतना हमारा complete हो जाएगा और इसके बाद यहां से देखिए starting से एक quads लेना है और आगे के तरफ जितनी भी quads है सभी को हमें first वाले quads पे double double time wrap कर लेना है एक दमाराम अरम से इस तरह से सारे quads को wrap कर लिया और देखिए yellow color का है यहां से side से हम इस तरह से pass कर लेंगे और इसके बाग अभी red color का यहां पर फिर से देखिए friends जैसे मैंने यहां पर side में wrap किया है तो red color का cord ले लिया है और यह जो red color cord है यहां पर मैंने इसे भी 20 इंच का ही cut किया है और इसे जरा सा हलका सा melt करना है और side में हम यह जो punk बनाई है side में हम चिपका देंगे knot के और उसके बाद यह देखिए yellow color के cord पर इस तरह से रखना है और double double time अभी हम red color के cord से wrap करेंगे यह देखिए इस तरह से फिर second cord ले लेंगे और इसके उपर भी हमें इस तरह से wrap करना है तो अभी यहां पर देखिए friends, cord को हमें wrap करने के बाद cut कर लेना है और cut करके पीछे के तरफ अभी lighter के मदद से यह देखिए जरा सा हलका सा melt करना है और इसके बाद पीछे के तरफ चिपका देना है अभी फिर से यहां पर red color का cord wrap करने के बाद blue color का cord लगा लिया है और इससे yellow पर wrap करेंगे double double time तो यहां पर जिस देखिए second round मैंने blue color का लगाया है उसी तरह से same procedure देखिए अभी red से फिर उसके बाद blue से wrap कर लेंगे तो यहां पर अभी देखिए second round मैंने blue color के cord से पूरा wrap करके अच्छी तरह से complete कर लिया है और अभी यहां पर देखिए friends हमें क्या करना है cords को इस तरह से half करना है four four cords को और starting का एक cord उठाएंगे और आगे वाला cord को लेते हुए double double time यह देखिए इस तरह से wrap करना है यह देखिए इस तरह से wrap कर लिया अभी यहां पर हम देखिए दूसरी तरह आजाएंगे और इधर के भी जो यह तीन cord बचे हुए इन्हें एक एक करते हुए first वाले cord पर double double time wrap कर लेना है तो अभी यहां पर देखिए friends सारे cords को मैंने wrap कर दिया लाश्ट में देखिए एक के cord बच गया है इन्हें भी हमें दूसरी के साथ इस तरह से double time wrap करके ले लेना है यह देखिए पूरा इतना मैंने complete कर दिया अभी यहां पर जो यह extra cord है इन्हें कट करके और सीजर से पीछे के तरब चिपका देना है सो अभी यहां पर देखिए फ्रेंड फ्लावर बनाने के लिए हम इस तरह के बीच का इस्तमाल करते है आटिफीचियल जो फ्लावर कॉटन का बनाते है उसमें लगाते है इसे तो इसका इस्तमाल मैं करूंगी मोर के गर्दन पे यानि सीर पे जो पंक होती है उसकी लिए त अची तरह से टाइटली और कुण वर देखिए दो फीन बार हम इसे अची तरह से यहां पर सील के कर नोर का जो ऊपर सीर का आगल है जिसने हने पंक रहती है तो इसे हम लगाएंगे यहांael है यहां पर हम भीच उ इसको लगाएंगे और स्वी जो निडल है उसकी मदश कर मेरे पास इसलिए मैंने इसके सीर के जो पंक है उसके लिए मैंने यहां पर इस बीज का इस्तमाल किया है जिससे कि इसका जो खुबसूरती है मोर की और ज्यादा बढ़ जाएगी यह देखिए इस तरह से हमें नीडल से सील लेना है सो यहां पर देखिए फ्रेंड पंक बनके पूरा कम्प्लीट हो गया है सो अभी यहाँ पर देखी फ्रेंट्स इस तरह का मैंने दो स्टोन लिया है मोर के आखों के लिए और इसे हम देखिए फैबरिक गुलो से साइड में मोर के आखों के लिए और इस्तमाल करेंगे तो इसे हम सायर सायर से चिपका देंगे so friends इस तरह से ये माइकरम का peacock बनके complete हो गया आप सभी के बहुत सारे request आते थे मैं हमें माइकरम का peacock बनाना बताओ तो मैंने कोशिश की है आप सभी को best देनी की तो I hope आप सबको ये माइकरम का peacock पसंद आएगा friends यदि आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगती है ये peacock पसंद आता है तो please friends मेरे वीडियो को लाइक कीजेगा इसे share जरूर करिएगा साथ में आपका कोई सुझाओ हो तो आप comment box में जरूर mention भी कीजेगा channel को मेरे जरूर subscribe कीजेगा साथ में notification वेल को on रखिएगा इसी तरह के वीडियो को सबसे पहले पाने के लिए so friends फिर से मैं आप सभी को धन्यवाद देती हूँ वीडियो को देखने के लिए बाई बाई